अब यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कि ये मेरी ओरिजिनल वीडियो है, किस तरीके का आपको लग रहा है, लग रहा है ना, लेकिन इसको एडिट किया हूँ तो इस तरीके का। मेरी वीडियो की Colour grading आप लोगों को अच्छा लग रहा है ना? बहुत से लोगों की कमेंट आती है कि सर आप अपनी वीडियो की Colour grading कैसे करते हो, कौन सा फ़िल्टर यूज करते हो, कौन सा ऐप यूज करते हो, कौन सा फ़ोन यूज करते हो। आज की वीडियो में आपको उन सारी सवालों का जवाब मिल जाने वाला है और आसान भाषा में मिलेगा, आसान तरीके से मिलेगा। जैसे कि मेरी वीडियो आप देख रहे हैं कैसे स्काई जो है ना औसम सा लग रहा है, तगड़ा वाला, और वीडियो की क्वालिटी एकदम तगड़ा वाला दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो आपको भी ऐसा अगर editing करनी है तगड़ा वाला, तो भाई मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे मित्र, मेरे प्यारे बहना जो भी है मेरे वीडियो को देख रहे हैं ना, और इस तरीके का उनको भी एडिट करना है ना, तो स्किप मत करना भाई, ध्यान से देखना। हो सके तो वीडियो को अभी लाइक कर देना, क्योंकि मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो बहुत ही तगड़ा वाला सीक्रेट है। ये सीक्रेट मैंने किसी के साथ रिवील नहीं किया हूँ, लेकिन आज जो है मैंने शेयर करूँगा आप लोगों के साथ कि यार कैसे आप अपनी वीडियो को मेरी तरह एडिट कर सकते हो, एडिट कर सकते हो तगड़ा वाला तरीका, ठीक है। कैसे करना, सबसे पहले यहाँ पे मैं जो स्टेप बता रहा हूँ उसको ध्यान से आपको सुनना। पहला जो स्टेप है कि आपको, जैसे कि मैं अभी ये वीडियो शूट कर रहा हूँ ना, कुछ इस तरीके के लोकेशन पे शूट कर रहा हूँ। जैसे कि देख सकते हैं स्काई है और नीचे थोड़ा सा नेचुरल यानी मकान घर दो जो होता है ना वो दिख रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके के लोकेशन पे आपको अपनी वीडियो को शूट करना है और खुले जगह होना चाहिए। जैसे कि पेड़ पौधा आगे आपके सामने रहेगा ना तो आपके फेस पे ना बैक ब्लैक शेडो वो मारता है, ठीक है। तो वहाँ पे नहीं, आसमान आपके साइड के खाली होना चाहिए। जैसे कि अभी देख सकते हैं मेरे सामने सन है, सूरज के फोकस सीधे तगड़ा मेरे सामने आ रहा है, ठीक है। और मैं जस्ट सूरज के सामने खड़ा हूँ और बैकग्राउंड में देख सकते हैं ये दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कि ये मेरी ओरिजिनल वीडियो है, किस तरीके का आपको लग रहा है, लग रहा है ना, लेकिन इसको एडिट किया हूँ तो इस तरीके का आप लोगों को दिख रहा है और यही चीज़ आप लोगों को पसंद आ रही है और इसी चीज़ को मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले इस चीज़ को आपको ध्यान देना है कि इस तरीके के लोकेशन पे जाके अपनी जो भी वीडियो शूट कर रहे हो ना उसको शूट करना है, ठीक है। शूट करने के बाद से कैसे अपनी वीडियो को एडिट करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। किस तरीके से फ़िल्टर यूज करना है, यानी जो भी मैं यूज करता हूँ कैसे यूज करना है। इस तरीके के लोकेशन पे शूट करना है और अपने फ़ोन की जो सेटिंग होती है ना उसको वाइड एंगल पे करके रखना और 60 एफ पी एस कर लेना या 30 एफ पी एस पे भी कर सकते हो। अगर ब्लॉगिंग करते हो तो 60 कर लेना, अगर ब्लॉगिंग नहीं करते हो तो 30 कर लेना, दोनों में से कोई भी कर सकते हो। लेकिन दोनों आपको ध्यान रखना है, ब्लॉगर के लिए 60 और जो ब्लॉगर नहीं है वो 30 एफ पी एस करके ही शूट करे। रे-, रेजुलेशन जो होता है फ्रेंड्स वो आपको टेन एटी पी रख लेना है, दोनों लोग सेम रख सकते हैं, लेकिन एफ पी एस दोनों लोग अलग-अलग रखेंगे, ठीक। एक काम करने के बाद से चलिए हम आप चलते हैं अपने mobile की स्क्रीन पे और वहाँ पे एडिट करके दिखाते हैं कैसे आप इस तरीके का Colour grading जो देख रहे हैं उस तरीके का Colour grading कैसे अपने mobile से ही कर सकते हो। अब उसमें कैसे करना होगा वो प्रोसेस मैं बताऊँ, क्योंकि कोई भी ऐसा सेटिंग नहीं बताएगा जो मैं बताने वाला हूँ, कोई मैं ऐसा अलग से एक ऐसा चीज़ यूज करता हूँ ना जो किसी को नहीं पता है भाई, किसी को नहीं पता है, और मैं वैसे यूज करता हूँ और सिंपल ट्रिक होता है और तगड़ा editing हो जाता है। चलिए mobile स्क्रीन पे चलते हैं।
सबसे पहले आपको अपने फ़ोन पे आ जाना है। फ़ोन पे आने के बाद से एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा आपको अपने फ़ोन में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बता दूँ, अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो उसमें भी कर सकते हो, अगर आपके पास आईफोन है तो उसमें भी कर सकते हो, अगर आपके पास लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, उसमें भी कर सकते हैं। उस ऐप का नाम है vn app, जो आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, ऐप स्टोर पे मिल जाएगा और लैपटॉप डेस्कटॉप में भी मिल जाएगा। उसे इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद से यहाँ पे स्किप कर देना है। अभी यहाँ पे फ्रेंड्स कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। नीचे प्लस ब्लू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ब्लू कलर में प्लस बटन है, इस पर क्लिक करना है। न्यू प्रोजेक्ट पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद से अपनी जो भी वीडियो शूट करके रखे हैं, जो जिस लोकेशन में मैंने बताया उस लोकेशन पे अपनी वीडियो शूट करके रखे हैं, तो आपको अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है और नेक्स्ट कर देना है यहाँ से। अब आपकी वीडियो आ जाएगी। यहाँ पे किस लिए आप अपनी वीडियो बना रहे हैं, यूट्यूब के लिए या शॉर्ट वीडियो के लिए? तो यहाँ पे यूट्यूब के लिए ये है 69 और शॉर्ट वीडियो के लिए 960 है। तो जो भी आपका साइज है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यूट्यूब के लिए बना रहा हूँ तो यूट्यूब साइड सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब सिंपल करेंगे कि अपनी वीडियो की colour grading करेंगे, क्योंकि हम लोग यही सीखने वाले हैं और मेरी सीक्रेट क्या है, क्योंकि ये जानना चाहते हैं बहुत से लोग। तो आज की वीडियो देखने के बाद से आपकी सारी क्वेश्चन का जवाब मिल जाने वाला है, कैसे कौन सा ट्रांजिशन, कौन सा फिल्टर का क्या यूज करता हूँ ताकि जिससे हमारी वीडियो कुछ इस तरीके का लगने लगता है आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले अपनी वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ पे आ जाना है फ़िल्टर वाले ऑप्शन पे। फ़िल्टर वाले ऑप्शन पे आने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एडजस्ट, इस पे क्लिक करना है। हम मैनुअली अपनी वीडियो को colour grading करते हैं, ना कि कोई फ़िल्टर का यूज करते हैं। सबसे पहला डाउट आप लोगों का क्लियर हो जाएगा कि मैं कोई भी फ़िल्टर यूज नहीं करता हूँ। यहाँ पे मैनुअली जो भी करना होता है मैनुअली हम करते हैं। अब कैसे करते हैं देखिए, यहाँ पे आने के बाद से सिंपल मैं आता हूँ, यहाँ पे वाइब्रेंस हमको ये ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको हम पूरा हंड्रेड कर देते हैं। इसके बाद से टेम्परेचर जो दिखता है इस पर क्लिक करते हैं, इसको हम माइनस की तरफ कर ले देते हैं। देखिए यहाँ पे माइनस फाइव कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे फ्रेंड्स हमको शार्पनेस दिखता है, शार्पनेस को हम प्लस फाइव कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ह्यू है, ह्यू को मैं यहाँ पे माइनस की तरफ लेके चले जाता हूँ। देखिए यहाँ पे ह्यू को मैंने माइनस टेन के लगभग कर दिया। तो वीडियो के अनुसार आपको देख लेना है। देखिए अगर आपका वीडियो ज़्यादा माइनस होने पर बेकार सा लग रहा है तो आपको माइनस फाइव ही रखना है। अगर आप माइनस टेन करने पर अच्छा लग रहा है तो माइनस टेन कर लेना है। ज़्यादा से ज़्यादा माइनस टेन करना है, कम से कम आपको थ्री टू फाइव इतना रखना है, अधिक मतलब ज़्यादा कम नहीं करना। ओके कर देना है। जैसे ओके कर देंगे अब आपकी वीडियो देख सकते हैं कुछ इस तरीके का, लेकिन हमारी वीडियो में कुछ उस तरीके का फील आ ही नहीं रहा है जैसे कि हमारा वीडियो आप लोगों को देखने को अभी मिला है, ठीक है। तो अब उस तरीके का फील लाने के लिए हम करेंगे क्या, देखिए अपनी वीडियो के जो कलर है ना, देख सकते हैं मेरी जो फेस है एकदम से डार्क दिख रहा है, तो उसको मतलब फ्रेश लाने के लिए, अच्छा से देखने के लिए हम करेंगे क्या, यहाँ पे प्लस पे ऊपर क्लिक करेंगे। ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है टैप टू ऐड स्टिकर यानी पिप, इस पर क्लिक करेंगे, यानी ऐसा यहाँ से क्लिक करके हम अपनी गैलरी में जाएंगे, ठीक है। स्टॉक पे क्लिक करेंगे, यहाँ से हमारी गैलरी ओपन हो जाएगी, ठीक है। अब गैलरी में से एक वाइट फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे गैलरी में अभी हमने वाइट फ़ोटो नहीं रखा है, तो यहाँ पे हमारे फ़ोन में आईफोन है तो यहाँ पे स्टॉक में एक ऑप्शन मिल जाता है, देखिए स्टॉक, यहाँ पे हमको वाइट फ़ोटो मिल जाए, तो यहाँ से ऑलरेडी हमने सेलेक्ट कर लिया। तो आपको क्या करना है, अपनी गैलरी में एक वाइट फ़ोटो रखना है और उस वाइट फ़ोटो को अपनी गैलरी से सेलेक्ट कर लेना है, कुछ इस तरीके से जूम कर लेना है और पूरे वीडियो को ढक देना है। कुछ इस तरीके से मैंने ढक लिया। देखिए ढकने के बाद से यहाँ पे हम करेंगे क्या, इसका लेंथ पूरा बड़ा कर लेंगे, जितना बड़ा हमारा वीडियो है, ठीक है, उतना बड़ा करने के बाद से फिर वाइट वाले फ़ोटो पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे हमको एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन मिलता है, इस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे भी स्क्रॉल करना है तो यहाँ पे हमको एक ऑप्शन मिलेगा सॉफ्ट लाइट, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब देख सकते हैं हमारी वीडियो की जो कलर है थोड़ा दिखने लगा, यानी पूरा ढक चुका था। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या, इसको हंड्रेड रहने देंगे। अब यहाँ पे जो मेरा मेन पॉइंट है, मेरा मतलब वीडियो में ज़्यादातर हमारा कौन सा कलर सबसे ज़्यादा है, मतलब शुरू से लेकर लास्ट तक सबसे ज़्यादा कौन सा कलर हमारे वीडियो में दिख रहा है, उस कलर के सामने ले जाएंगे अपनी वीडियो को। और फिर क्या करेंगे, वाइट वाले फ़ोटो पे क्लिक करेंगे और ब्लेंडिंग पे जाएंगे, यहाँ पे इसको हम कम और ज़्यादा करेंगे। देखिए कम कर दिए तो हमारा फेस जो है डार्क दिख रहा है। अब इसको हम यहाँ पे इंक्रीज करेंगे, जितना पे हमारा वीडियो स्मूथ दिख रहा है उतना पे कर लेंगे। जैसे कि इतना पे हमने कर दिया सिक्सटी, देखिए सिक्सटी कर दिया तो हमारा फेस जो है वाइट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ओके कर देंगे। अब देख सकते हैं हमारी वीडियो कितना औसम सा लग रहा है, यहाँ पे प्ले करके दिखा देता हूँ, देख सकते हैं कुछ इस तरीके का लग रहा है।
सी Colour grading यूज़ करते हो, कौन सा फ़िल्टर यूज़ करते हो, कौन सा phone यूज़।
तो अब आपको सिंपल ट्रिक करना है, यहाँ पे एक और सेटिंग बता देता हूँ जिससे आप अपनी वीडियो को और औसम बना सकते हो। देखिए अपनी वीडियो पे आने के बाद से यहाँ पे आपको अपनी वीडियो पे ही क्लिक करना है और फिल्टर पे क्लिक करने के बाद से यहाँ पे आपको मिल जाएगा एच एस एल, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपकी वीडियो में ज़्यादा सा ज़्यादा कलर कौन सा है, मतलब आपकी वीडियो में यहाँ पे स्काई है तो स्काई ब्लू है तो ब्लू वाले पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। अब इसको यहाँ से मैनेज करेंगे तो देखिए हमारी स्काई का कलर जो है चेंज हो रहा है, हो रहा है ना। तो आपको जैसा चाहिए कलर उस उस वाले साइड लेके जाना है। जैसे कि मैं इतना ही पे रहने दूँगा, थोड़ा सा ही रखूँगा इसको, और यहाँ पे डार्क साइड में करेंगे तो और डार्क हो जाएगा। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, इस तरीके से स्काई। तो आपको जैसा स्काई चाहिए वैसा करना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लेकर आया, इसको थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे नहीं तो बेकार हो जाएगा, ठीक है। इतना पे रहने देते हैं लगभग फोर्टीन के लगभग। अभी यहाँ पे हमको स्काई कलर जो बैकग्राउंड है उस कलर का हमको यहाँ पे दिख रहा है, तो इसको भी हम थोड़ा इंक्रीज करके देख लेंगे, इतना पे रखेंगे और इसको इधर की तरफ माइनस करके देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको देखना होता है, डायरेक्टली कोई भी फिल्टर कोई भी सेटिंग को आगे बढ़ा देने से नहीं होता है भाई, आपको अपनी वीडियो के हिसाब से यहाँ पे सेटिंग कर लेनी होती है कि कितना पे कर रहे हैं तो हमारी वीडियो की कलर अच्छा निकल के आ रहा है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे डार्क कर दे रहे हैं तो डार्क में और अच्छा बेटर देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसको और इधर करते हैं, देखिए इतना पे और अच्छा लग रहा है, ठीक है। और इसको इधर करते नहीं मज़ा आ रहा है, इतना पे ही अच्छा लग रहा है, ठीक है। इतना पे कर लिया और यहाँ पे ग्रीन कलर है, ठीक है। अब जो भी आपकी वीडियो में ग्रीन कलर वाला सब्जेक्ट है वो ग्रीन होगा यहाँ से, ठीक है। देख सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पे पूरा डार्क पे ले गया तो यहाँ पे जो भी ग्रीन सब्जेक्ट है यानी पेड़ पौधे है वो ग्रीन होता जा रहा है, देख सकते हैं। तो यहाँ से ये भी आप मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको ज़्यादा डार्क नहीं करना है, इसको हल्का ही रहने देना है, थोड़ा थोड़ा पीला कलर में, ठीक है। पी येलो वाले पे क्लिक करेंगे। अब इसको देखिए यहाँ पे मैंने इंक्रीज किया तो कैसे नीचे वाला सीन जो है पीला दिख रहा है, ठीक है, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। तो इसको हम हल्का थोड़ा सा कर लेंगे और डार्क साइड में ले जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे डार्क वाले साइड में यानी 15 के लगभग कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हमको ऑरेंज यानी फेस को स्मूथ करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं ये, ये वाला कलर हम यूज कर सकते हैं। इसको भी हम थोड़ा सा आगे करेंगे, देखिए हमको हल्का करना है कलर को ना, ताकि फेस हमारा डार्क था वो थोड़ा हल्का हो जाए, देखने में अच्छा लगे, ठीक है। इसको कर लेंगे। उसके बाद से रेड पे आएंगे। रेड कलर अगर आपके वीडियो में ज़्यादा दिख रहा है तो आप रेड कलर का भी यूज कर सकते हो। जैसे कि रेड वाला कलर भी है तो रेड वाले को हम यहाँ पे पूरा फुल कर दिए और इसको यहाँ पे थोड़ा सा माइनस की तरफ ले जाएंगे, ठीक है, माइनस की तरफ, ठीक है। अब इसको भी हम माइनस करके देख लेंगे कितना पे अच्छा लग रहा है, तो इसको माइनस टेन कर देते हैं, ओके कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे इतना कर दिया, वीडियो को प्ले करके दिखाता हूँ आपको।
अपनी वीडियो को कुछ इस तरीके से Colour grading कर लेता हूँ, लेकिन हमारी वीडियो की नॉर्मल वीडियो देखेंगे, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं ये मेरी ओरिजिनल वीडियो है।
देख सकते हैं हमारी वीडियो कितना औसम सा आपको दिख रहा है, ठीक है। फेस हमारा डार्क दिख रहा था, एकदम से अब लग ही नहीं रहा है कि वैसा हमने रिकॉर्डिंग किया है, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है, एक चीज़ और बता देता हूँ आपको कि आपकी वीडियो और स्मूथ बन जाए, उसके लिए फ्रेंड्स आपको फिल्टर पे ही क्लिक करना है, यानी वीडियो पे क्लिक करके फिल्टर पे यहाँ पे आना है और यहाँ पे शार्पनेस है, शार्पनेस को अगर इंक्रीज कर लेंगे तो आपकी वीडियो की क्लियरिटी और बढ़ जाएगी।
और इस वीडियो को कैसा
तो मैंने प्लस फाइव रखा था, प्लस टेन कर दिया। आप देखिएगा और क्लियरिटी हमारी वीडियो की बढ़ जाएगी, ऐसा लगेगा कि हमने किसी डी एस एल आर या किसी बड़े हाई लेवल के ऐप में एडिट किया हूँ, इस तरीके का देख सकते हैं, हो गया ना।
लग रहा है आप लोगों को? अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन उसी वीडियो को मैंने देख सकते हैं, इस वीडियो को आप देखिए कैसा लग रहा है, औसम लग रहा है ना।
अब इस तरीके से करने के बाद से सिंपल आपको शेयर पे क्लिक करना है, अपनी वीडियो की टेन एटी पी सेटिंग कर लेना है, यहाँ पे सिक्सटी कर लेना है और यहाँ पे आपको अपने हिसाब से लगभग इतना रखना है।
इसका ही आप लोगों को काफ़ी।
कोई भी वीडियो एडिट करो इतना पे लगभग करना, आपकी वीडियो की क्वालिटी ना बेकार होगी ना ज़्यादा हाई रहेगा, ठीक है। तो इतना पे करने के बाद से एक्सपर्ट पे क्लिक कर देना, ये आपकी गैलरी में सेव्ड हो जाएगी।
फ्रेंड्स अगर आप लोगों को समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल प्रेस कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।